हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ रेखा और रेखा द indian mom में आप सभी का स्वागत है। कैसे हैं आप सब? आई होप बिल्कुल अच्छे। आज हम आपके लेके आए हैं वेज क्लब सैंडविच। बनाने में बहुत ही आसान है और सभी को बहुत पसंद आने वाली रेसिपी है। सबसे बड़ी बात तो ये है कि जब छोटी मोटी सी भूख हो तो आप इसको फटाफट से तैयार कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आइए वेज क्लब सैंडविच बनाना स्टार्ट करते हैं। वेज क्लब सैंडविच बनाने के लिए हमने यहाँ पे ली है अपने पसंद की सब्जियाँ। इसमें हमने ली है आधी शिमला मिर्च, एक छोटे साइज़ का प्याज, वन फोर्थ साइज़ हमने पत्ता गोभी ली है, एक हमने गाजर ली है। सभी सब्जियों को अच्छी तरह से धो करके बारीक कट कर लिया है। आप चाहें तो यहाँ पे ब्रोकली या अपनी पसंद की और भी सब्जियाँ ले सकते हैं, पनीर भी ले सकते हैं। कुछ सब्जियाँ हमने बारीक कट करी हैं और कुछ सब्जियाँ हमने स्लाइस में कट करी हैं। आइए अब हम फटाफट से वेज क्लब सैंडविच बनाना स्टार्ट करते हैं। हमने लिया है एक बाउल और बाउल में हम डाल देंगे बारीक कटी हुई सब्जियाँ। आप सब्जियों की क्वांटिटी अपने हिसाब से भी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। प्याज हमने स्लाइस में काटा है, इसलिए हमने यहाँ पे एक मीडियम साइज़ का प्याज कट किया है। अगर शिमला मिर्च आप तीन कलर में पसंद करते हैं तो आप तीनों कलर की भी डाल सकते हैं। अब हमने लिए मेयोनीज। हमने यहाँ पे एगलेस मेयोनीज यूज़ में ली है, आधा कप मेयोनीज है। अब हम डाल देंगे मसाले। हमने डाल दिया है एक छोटा चम्मच चिली फ्लेक्स। ज़्यादा मिर्ची नहीं डालनी है क्योंकि ऑलरेडी हमने यहाँ पे शिमला मिर्च डाली है। छोटा आधा चम्मच हम डाल देंगे चाट मसाला। छोटा आधा चम्मच हम भुना हुआ जीरा भी डाल देंगे। टेस्ट के अकॉर्डिंग हम डाल देंगे नमक। हमने एक छोटा चम्मच नमक डाल दिया है। सभी सब्जियों को मेयोनीज और मसाले के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। बहुत ही बढ़िया रेसिपी है, बहुत ही टेस्टी सैंडविच बनके तैयार होता है। और सबसे बड़ी बात तो यह है कि हम यहाँ पे अपनी पसंद की बहुत सारी सब्जियाँ ऐड कर सकते हैं। अगर आपको मेयोनीज कम लगती है तो आप और भी डाल सकते हैं, पर मेयोनीज एकदम परफेक्ट है इसलिए हमने और नहीं डाली है। सैंडविच के लिए मसाला बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब हमने ली है ब्रेड स्लाइस, जो हम रेगुलर घर में ब्रेड यूज़ में लेते हैं वही है। इसके लिए हमने एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जो ब्रेड आती है सैंडविच की वो नहीं ली है। सबसे पहले एक ब्रेड पे मैं डाल दूंगी हरी चटनी और बहुत अच्छी तरह से हम हरी चटनी को लगा देंगे। देखिए हरी चटनी हमने लगा दी है। एक ब्रेड पर हम सॉस लगा देंगे, टमाटो केचप जो घर में हमारे पास में अवेलेबल होता है, अच्छी तरह से लगा देंगे। और एक ब्रेड पे हम लगा देंगे बटर, हमने मेल्ट करके रखा है, अच्छी तरह से बटर लगा देंगे।
आइए अब फटाफट से sandwich बनाना स्टार्ट कर देते हैं। sandwich के लिए जो हमने स्टफिंग करी है, इसको टमाटो केचप वाली ब्रेड पे अच्छी तरह से लगा देंगे। बहुत अच्छी तरह से लगा देना है। अब हमने एक चीज़ स्लाइस ली है, इसको हम sandwich ब्रेड पे इस तरह से लगा देंगे। चीज़ स्लाइस लगाने के बाद हमने ब्रेड से कवर कर दिया है। अब हम ब्रेड के इस तरफ भी बटर लगा देंगे। बहुत ज़्यादा नहीं लगाना है क्योंकि यहाँ हमें सब्जियाँ ही लगानी है, इसलिए हमने हल्का सा यहाँ पे बटर लगा दिया है। अब जो हमने स्लाइस में सब्जियाँ कट करके रखी थी उनको हम लगा देंगे। हमने खीरे की स्लाइस लगा दी हैं। अब हम लगा देंगे टमाटर, अब प्याज। सब्जियों के ऊपर हम डाल देंगे ऑरिगेनो। बहुत अच्छी तरह से डाल देंगे ताकि ऑरिगेनो का बहुत अच्छा सा टेस्ट आए। थोड़े से चिली फ्लेक्स, थोड़ा सा हम डाल देंगे चाट मसाला और साथ ही हम डाल देंगे थोड़ा सा नमक। देखिए कितना बढ़िया sandwich बनके तैयार हुआ है, कितना सुंदर भी लग रहा है। आइए अब हम फटाफट से इसको सेक लेते हैं। सेकने के लिए हम तवा यूज़ में लेंगे। हमने यहाँ पे लिया है नॉन स्टिक तवा। इस पे हम लगा देंगे सबसे पहले बटर। अच्छी तरह से बटर लगा देंगे और गैस के फ्लेम को एकदम लो ही रखेंगे, फ्लेम को हाई नहीं करना है। तैयार किए हुए sandwich को हम तवे पे रख देंगे और थोड़ा सा प्रेस कर देंगे। बहुत ज़्यादा प्रेस नहीं करना है और बिल्कुल लो फ्लेम पर इसको सिकने देंगे। अब हमने एक छोटे साइज़ की प्लेट ली है, इसको हम sandwich पे इस तरह से उल्टा लगा देंगे। ऊपर से कोई भी भारी चीज़ रख देंगे ताकि इससे sandwich जो है वो सेट हो जाए। आइए आहिस्ता से sandwich को चेंज कर देते हैं। देखिए कितने बढ़िया से sandwich सिक के तैयार हुआ है। अब हमें sandwich को ढकना नहीं है, इसी तरह से सिकने देना है। देखिए कितने बढ़िया से sandwich सिक के तैयार हुआ है। आपको दूसरी साइड से भी दिखाते हैं। इधर भी अच्छी तरह से बटर लगा देंगे। अब एक बार से वापस साइड को चेंज कर देंगे। देखिए फ्रेंड्स, वेज क्लब सैंडविच बिल्कुल रेडी है। आइए गर्मा गर्म sandwich सर्व कर देते हैं। वेज क्लब सैंडविच बिल्कुल रेडी है, हमने सर्व भी कर दिया है। तो फ्रेंड्स, वेज क्लब सैंडविच बनाएं, टेस्ट करें और अपने कमेंट्स हमसे शेयर करें। हमें Instagram पे भी फॉलो करें। Thank you, thank you so much, have a nice day.